यदि कोई कृष्ण से प्रेम करता है और कोई येशू से प्रेम नहीं करता है तो मान लीजे के वो अग्यानी है ये राक्षक्स है ये अधर्मी है पता नहीं किस कस तरीके की लिंग्विज का इस्तमाल कर रहा है दोस्तों ये वीडियो देखने के बात में मुझे बहुत दुख हुआ और मैंने सोचा कि मैं आप लोगों के साथ में इस वीडियो को शेयर करूँ तो आप लोग भी इस वीडियो को पूरा देखेगा और उसका कहना है कि किसी ने हमारी करसन और येशू की तुलना की थी तो दोनों को एक जैसा बता रहे थे लेकिन वो येशू मसी का कुछ है लेगी करेक्टर बता रहा है दोस्तो तो आप लोग इस वीडियो को पूरा जरूर देखेगा और दोस्तो मैं आप लोगों को बता दूँ काफी दिनों से हमारी चैनल के रीच बहुत ही डाउन चल रही है और आपसे एक ही हैल्प चाहूंगा कि आप लोग इस वीडियो को पूरा देखें और जादा सी जादा इस वीडियो को शेयर करिए एंड एक लाइक जरूर करिएगा अपनी राए कॉमेंट बॉक्स में जरूर लिखेगा ताकि ये वीडियो और लोगों तक भी पहुंच सके जो गुमरा हैं जो भटक चुके हैं या फिर जो भटक नेवाले हैं उनको इन वीडियो की दवार हम सेव कर सकें तो आप लोग जरूर इस वीडियो को शेर करिएगा इन चैनल पर पहुंचे और जरूर चैनल को सब्सक्राइब करिए आईए पहले आप इस वीडियो को देखिए फिर आगे हम बात करते हैं ब्रीला प्रभूपात भागवान सिरी क्रिषन को जीसस के बरावर बताते हैं। और प्रविद्ट प्रभूण ओर इस वीडियो कोई वैक्ति क्रिश्न से प्रेम करता है तो उसे प्रभु यीशु मसीय से भी प्रेम करना चाहिए यदि कोई रेक्टी भगवान कृष्ण से प्रेम करता है तो उसे जीसस से भी प्रेम करना चाहिए यदि कोई कृष्ण से प्रेम करता है और कोई यीशु से प्रेम नहीं करता है तो मान लिजे कि वो अग्यानी है अर्थात भगवान सुरी कृष्ण को समझना है पढ़ना है आपको तो साथ में जीसस को भी पढ़ना पड़ेगा जीसस को भी प्रेम करना पड़ेगा तो कहाँ एक ओर एक कोई दोष्ट व्यक्ति एक अधर्मी, कुकर्मी व्यक्ति और कहां भगवान स्री कृष्ण उन दोनों की समान था यानि कि एक राक्षा से भगवान स्री कृष्ण की समान अता कर रहे हैं यानि कि एक राक्षा से भगवान स्री कृष्ण की समान अता कर रहे हैं Jesus Christ बोलके गए है, मैं दुनिया में आग लगाने आया हूँ मैं शान्ती के लिए नहीं आया हूँ, आग लगाने आया हूँ उसको continue कर रहे हैं, मतलब कि और बड़ी बात की भगवान सरी कृष्ण कर रहे हैं, इनका कहने का आर्थ ही है तो दोस्तो अभी आप लोग नहीं वीडियो देखा, इस वीडियो में देखने के बाद में आप लोग समझ गए होंगे कि ये वो वेक्ती है जो सिरफ अपने आप में बुद्धिमान है, जिसे लगता है कि मेरे जैसा कोई बुद्धिमान ही संसार के अंदर है ही नहीं देखे पहली बातों में आप लोगों को बता देना चाहता हूँ, परमीशर का वचन जो खुद परमीशर ने बोला है, जो उसकी पवित्रा आत्मा की अगवाई में लिखा गया है, जो उस पवित्रा आत्मा की सामट से लिखा गया है, वो वचन समझने लिए मनुश्य की ब वास्तो पर हमें ले चलता है तो परमेशर का वचन समझने के लिए हम सबसे पहले हमें परमेशर के आत्मा से फुल्फिल होना पड़ता है हमें प्रभी येश्युमसी के पीछे चलना पड़ता है तब जाकर हम परमेशर का ग्यान समझ सकते हैं परमेशर का वचन क्या है अभी अगर बात कह रहे हैं हमारी कर्षन की तो कर्षन तो कह रहा है कि मैं धार मिक्ता को इस्थापित करने आया हूँ अभी मैं आप लोगों को ये बता देना चाहता हूँ आप लोगों ने कभी भी बाइबल में ये देखा होगा प्रभी येश्य मसी ने साड़े तेतिस साल इस धर्ती पर बिताये थे क्या आपने कभी देखा है कि येश्य मसी किसी व्यक्ति का विरोध कर रहा है या फिर किसी को भला बुरा बोल रहा है या फिर येश्य मसी किसी को गाली दे रहा है कि जो कोई तुम्हें गाली दे, तुम उन्हें आशिस देना, तुम्हारे शत्रों से तुम प्रेम करो, अपने प्रशेजंसे बेढ़ करो, तुम्हें प्रभु ये शिवमसी ही ने तुम्हें ये शिक्सा दी आ है, लेकिन हमें इस वीडियो में कुछ हला लगी ही देखने को म मिलता है दोस्तों यह वह बात होगी दोस्तों जिसके पास बुद्धी है वह अपने आपको बुद्धिमान समझता है लेकिन जिसके पास स्वर्गे ग्यान है वह अपने आपको बहुत ही नम्र व्यक्ति समझता है क्योंकि यह ग्यान परमीशिर के और से मिलता है और जब तक कि नहीं होता तब तक कोई व casew कारेक्टर देखने को मिलता ये हमें चरीतर देखने को मिलता है कि यह यह मसीय कैसे थे पहले बातों में आप लोगों को बना दुञे मलता और रहे खूथ कोइंट कोई मेरे पीछे चलना चाहे니다 वो अपना क्रूस उठाए और अपने आपका इंकार करे येश्य मसी ने क्या कहा मनुश्य के बेरी उसके घर के लोग ही होंगे ये इन हमें देखने को मिलता है कि आज जब लोग प्रभी येश्य मसी पर विश्य करते हैं उनके घर वाले उनके पडोसी उनके भाई भंदू उनके दोस्त उनके काम वाली सब लोग उनसे नफुरत करने लग जाते हैं कि तुमने धारम बदल लिया तुमने जात बदल लिया तुमने यह कर दिया वह कर दिया बलकि हम पहले जो जीवन जीते थे बुराई में पाप में अंदकार में बस उस जीवन को छोड़ कर हम प्रभु येश्यु मस्थी के धार मिक्ता में आये हैं प्रभु येश्यु मस्थ हमें अनुक रह देता है क्योंकि हम इस बात को जाँ चुके हैं कि इस परत्वी के जीवन के बाद में हमारा एक जीवन है वो जीवन हमें तब ही मिलेगा जब हम इस संसार के अंदर धार्मिकता का जीवन जीएंगे परमिशर के अनुसार जीएंगे और सचा व्हु परेखी जे लऑनील में मुस्वैक के जो कि सब्सक्राइब हैं। प्रश्र है हम किसी मनुष्य के सामने हाथ नहीं पहलाते बस यहीं हमारी सचाहिए दोस्तों और रही बात इनका जो भगवान है श्री करशन मैं उनकी कोई भी बात नहीं करूंगा क्योंकि देखो हमें किसी से कुछ भी लेना देना नहीं है ना तो हम किसी को गलत समझते हैं हमकिसी की निंदा करते हैं हमारी सब्सक्राइब करते हैं आपका विश्वास है आप अपने विश्वास के पीछे चलिए लेकिन आपका कोई अदिकार नहीं बनता कि आप किसी के विश्वास के उपर उंगली उठाएं या फिर किसी के जो बगवान है या फिर कुछ भी है आप उनकी निंदा ना करें क्योंकि मुझे देखने को इस वीडियो में ये लगता है कि एक धार्मिक गुरू है या फिर कुछ भी है लेकिन जिस परकार के बाते कर रहे हम मिलते हैं किसी और वीडियो में प्रभू आप सभी को बहुत आसीज दे जैमसी की गड़ बलेश यू